नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। EPFO, क्या आपके अकाउंट में आया पीएफ का पैसा? चुटकियों में जानिए अकाउंट बैलेंस। हर नौकरी पैसा के लिए ईपीएफ का पैसा बहुत बड़ा सहारा होता है, इसलिए समय समय पर आपको चेक करते रहना चाहिए कि आपका ईपीएफ बैलेंस कितना है। अगर आपको ये नहीं आता तो कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे तरीके जिससे आप चुटकियों में अपना ईपीएफ बैलेंस चेक कर सकते हैं। ईपीएफ बैलेंस चेक करने के आसान तरीके। ईपीएफ बैलेंस चेक करने के लिए आपके पास चार तरीके हैं। मोबाइल से एसएमएस भेजकर, मिस्ड कॉल देकर और वेबसाइट के ज़रिए भी पीएफ का बैलेंस जान सकते हैं। लेकिन एक बात याद रहे कि इसके लिए आपका यूएन नंबर एक्टिव होना चाहिए। याद रहे कि इन सुविधाओं का लाभ आप तभी उठा सकते हैं जब आपके यूएन से बैंक अकाउंट, पैन कार्ड और आधार कार्ड लिंक होगा। तो चलिए एक एक करके सभी तरीकों को अच्छे से समझते हैं। पीएफ खाते से जुड़ा यह नियम नहीं पूरा किया तो होगा बड़ा नुकसान। घर बैठे ऑनलाइन निपटाएँ ये अधूरा काम। पीएफ खाते से पैन को लिंक न करने पर पीएफ से पैसा निकालने के वक्त अधिकतम टीडीएस काटा जाएगा, जो कि पैन से लिंक होने पर बच सकता है। कोरोना संकट में पीएफ में जमा पैसों ने कई लोगों को मुसीबत से बाहर निकाला है। आंकड़ों के मुताबिक इस दौरान आधे से अधिक खाते खातादारों ने एक पॉइंट पच्चीस लाख करोड़ रुपए की निकासी की है। पीएफ में जमा रकम नौकरी पेशा लोगों के लिए काफ़ी मददगार साबित होती है और कई मामलों में ये लोगों को सबसे बड़ी या अकेली बचत होती है। ऐसे में ज़रूरी है कि आप हर हाल में पीएफ खाते से जुड़े हर नियम का पालन करें, जिससे आपकी इस सबसे अहम सेविंग को कोई नुकसान न हो। क्या है नियम? EPFO ने हाल ही में एक अलर्ट जारी किया था, जिसमें कहा था कि खाता धारक अपना पैन नंबर को पीएफ खाते से लिंक करवा लें और ऐसा नहीं करते हैं तो उन्हें नुकसान हो सकता है। ऐसे में अगर आपका पीएफ अकाउंट है तो आपको जल्द से जल्द अपना पैन कार्ड EPFO से लिंक कर लेना चाहिए। खाते से पैन नंबर लिंक करने की प्रक्रिया बेहद आसान है, हालाँकि लिंक न होने के कारण बहुत नुकसान हो सकते हैं।
क्या हो सकता है नुकसान? पीएफ खाते से पैन को लिंक न करने पर आपको दो बड़े नुकसान हो सकते हैं। इनमें पहला है कि आप जब पीएफ का पैसा निकालने के लिए अप्लाई करेंगे तो उस पर अधिकतम टीडीएस काटा जाएगा। पैन कार्ड से लिंक होने पर इससे बचा जा सकता है। दूसरा, आपको पैसे मिलने में मुश्किलें आ सकती है। जिन लोगों का पीएफ खाता पाँच साल से कम पुराना हो और खाते में जमा राशि पचास हज़ार रुपये हो तो उस पैसे पर टैक्स लगेगा। कैसे लिंक कराएँ पैन नंबर? EPFO को यूएन सदस्य ई सेवा की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएँ। अब अपना यूएन नंबर और पासवर्ड दर्ज करें। फिर कैप्चा कोड दर्ज करें और साइन इन बटन पर क्लिक करें। इसके बाद मेन मेन्यू से मैनेज विकल्प ढूंढें और केवाईसी पर क्लिक करें। मज़े से कटेगा बुढ़ापा, दूर होगी पैसे की टेंशन। बस सात रुपये हर दिन बचा लेंगे तो मिलेगी पाँच हज़ार रुपये पेंशन। पेंशन स्कीम लाभुकों को साठ वर्ष की आयु होने के बाद एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक की रकम पेंशन के रूप में दी जाएगी। पेंशन की रकम निवेश करने वाले की उम्र और राशि के हिसाब से निर्धारित होगी। पैसों की ज़रूरत भला किससे नहीं होती। ज़िंदगी के हर पड़ाव पर लोगों को पैसे चाहिए होते हैं। सबसे ज़्यादा चिंता बुढ़ापे को लेकर होती है। बुढ़ापे में यह टेंशन पेंशन से दूर हो सकती है, लेकिन अगर सरकारी नौकरी में न हो तो पेंशन कैसे मिलेगी? चिंता की बात नहीं है, आपके लिए सरकार की एक शानदार स्कीम है अटल पेंशन योजना, जो बुढ़ापे में आपका साथ निभाएगी। बस इसके लिए आपको अभी से निवेश करने की तैयारी शुरू कर लेनी चाहिए। आपको जानकर आश्चर्य हो सकता है कि इस योजना के लिए आपको महज सात रुपये हर दिन बचाने हैं और इस मामूली बचत से आपको बुढ़ापे में हर महीने पाँच हज़ार रुपये पेंशन मिलेगी। इस योजना की शुरुआत केंद्र सरकार की नरेंद्र मोदी सरकार ने एक जून 2015 को की थी। इस योजना के अंतर्गत लाभुकों को साठ वर्ष की आयु होने के बाद एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक की रकम पेंशन के रूप में दी जाएगी। पेंशन की रकम निवेश करने वाले की उम्र और राशि के हिसाब से निर्धारित होगी।
इस स्कीम में लाभुकों को कम राशि जमा करवाकर हर महीने हर महीने ज़्यादा पेंशन के हकदार हो सकते हैं और साथ ही दुर्भाग्यवश असामयिक मृत्यु की दशा में अपने परिवार को इसका फ़ायदा मिलता है। क्या है निवेश के नियम और शर्तें? इस योजना का लाभ लेने के लिए सेविंग बैंक अकाउंट को अकाउंट या पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट होना अनिवार्य है। वहीं जो लोग इनकम टैक्स पेयर हैं या सरकारी नौकरी वाले हैं, वे इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते। आवेदन करने के लिए लाभार्थी की उम्र 18 से 40 वर्ष होनी चाहिए। योजना के अंतर्गत ग्राहकों को आयकर अधिनियम के सेक्शन 80 सी सी डी के अंतर्गत इस योजना में किए गए योगदान पर टैक्स बेनिफिट भी हासिल कर सकते हैं। अटल पेंशन स्कीम में निवेश के लिए 18 वर्ष की उम्र ज़्यादा मुफीद है। मौजूदा नियमों के अनुसार अगर 18 साल की उम्र में योजना से अधिकतम पाँच हज़ार रुपये मासिक पेंशन के लिए जुड़ते हैं तो आपको हर महीने दो सौ दस रुपये देने होंगे, यानी आपको केवल सात रुपये रोज बचाने हैं। अगर यही पैसा हर दिन हर तीन महीने से देते हैं तो छः सौ छब्बीस रुपये और छः महीने से देते हैं तो एक हज़ार दो सौ उनचालीस रुपये देने होंगे। वहीं महीने में एक हज़ार रुपये पेंशन पाने के लिए अगर अट्ठारह साल की उम्र में निवेश करते हैं तो मासिक बयालीस रुपये देने होंगे। जिनकी आयु चालीस वर्ष है तो उन्हें दो सौ सत्तानवे से लेकर एक हज़ार चार सौ चौवन रुपये तक की प्रीमियम देना होगा। ऐसा नहीं किया तो फ्रीज हो जाएगा खाता। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत यदि आवेदक समय से भुगतान नहीं कर पाता है तो इसे पेनल्टी देनी होगी। यह पेनल्टी प्रति माह की एक से लेकर दस रुपये तक है। योगदान नहीं करने पर अकाउंट छः महीने बाद फ्रीज कर दिया जाएगा। यदि इसके बाद भी निवेशक ने कोई निवेश नहीं किया है तो बारह महीने के बाद उसका अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और चौबीस महीने के बाद उसका अकाउंट बंद कर दिया जाएगा। ऐसे कर सकते हैं पैसे की निकासी। साठ वर्ष पूरे होने के बाद अटल पेंशन योजना से ग्राहक निकासी कर सकते हैं। इस स्थिति में ग्राहकों को पेंशन प्रदान की जाएगी। यदि सब्सक्राइबर की मृत्यु हो जाती है तो पेंशन की राशि सब्सक्राइबर के पति या पत्नी को प्रदान की जाएगी। यदि दोनों की मृत्यु हो जाती है तो पेंशन फंड उनके नॉमिनी को दिया जाएगा।
तीन करोड़ से अधिक subscriber. Pension fund regulatory and development authority of India के मुताबिक अटल पेंशन योजना के अंतर्गत वित्त वर्ष 2020-21 में अब तक तीन करोड़ से अधिक सब्सक्राइबर को जोड़ा गया है। वित्त वर्ष 2020-21 में इस योजना के तहत लगभग उनासी लाख से अधिक नए अंशधारकों को जोड़ा गया है। अटल पेंशन योजना में अंशधारक का आंकड़ा तीन करोड़ को पार कर चुका है। इसके अंतर्गत जुड़े 3.2 करोड़ खाता धारकों में से 70 प्रतिशत खाते सार्वजनिक बैंकों के द्वारा खोले गए हैं और बाकी 19 प्रतिशत खाते ग्रामीण इलाकों के बैंकों में खोले गए हैं। बीते छः महीनों में इस योजना से जुड़ने वाले खाता धारकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।